दोस्तो साल 2020 में बॉलिवुड आक्टर सुशान सिंग राशपूत ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया लेकिन इस केस में सबसे जादा सुर्खियां जो सनी बटोरी वो थे पूर्व डीजी पी गुपतेशवर पांडे सुशान सिंग राशपूत केस की जाच के दोरान भी वो काफी चर्चित हुए थे मामले की जाच के लिए बिहार और महाराष्ट सरकार के बीच तना तनी के दोरान पूर्व डीजी पी गुपतेशवर पांडे खबरों में आय थे उन्होंने सुशान्थ की एक्स गल्फरेंड रिया चकरवर्थी को लेकर कई बार ऐसे बयान दिये थे जिनको सुनकर आप भी है रन रचाएंगे वही सुशान्थ की इसके बाद एक बार फिर से पूर्व डीजी पी गुपतेशवर पांडे एक बार फिर से चर्चा में है वो इन दिनों अयोध्या में कतावाचन कर रहे हैं पूर्व डीजीपी गुपतेशवर पांडे चर्चा में आने की वज़ा है उनका रिया चकरवर्थी से माफी मांगना आपको बता दे कि रिया चकरवर्थी से पब्लीकली माफी मांगते आए हैं गुपतेश वरपांडे जिन्होंने रिया चकरवर्थी के बारे में उकात वाला बयान दिया था दरसल हाल ही में जब उनसे पूछा गया कि क्या वो रिया चकरवर्थी पर अपने उस कमेंट पर पस्तावा है इसके जवाब में उनने कहा कि मेरे लिया उकात का अंग्रेजी में मतलब कद होता है लेकिन इसे अपमान जनक माना गया इसलिए मैंने उनसे माफी मांगकर अपने और मैं शर्मिन्दा हूँ कि मैंने इस तरीकी का वोड यूज किया आपको बता दे कि रिया चकरवर्थी के लिए उन्होंने इस वोड का यूज किया था जब उन्होंने कहा था कि उनकी आउकात नहीं है कि सुषान केस में डीजीपी के बारे में कुछ बोल पाए इतना ही पूर्व डीजीपी गुपतेशवर पांडे ने इस सुषान केस पर भी बयान दिया और कहा कि मैंने कभी नहीं कहा कि सुषान सिंग राशपूत की हत्य हुई है या फिर उन्हें मारा गया है आपको बता दे कि सुप्रीम कोट ने सुषान सिंग राशपूत की मौत के मामले की जां जिस CPI को सौपने का फैसला सुनाया था जब बिहार के DGP रहे गुपतेशवर पांडे ने कहा था कि ये नियाय की जीत है रिया चकरवर्ती के परिवार वालों की तरफ से मुख्यमंत्री नितीश कुमार पर भी कमेंट को लेकर उन्होंने कहा था कि उनकी आउकात नहीं है कि नितीश पर कुछ भी बोल सके नितीश कुमार के सपोर्ट से ही सुशान के परिवार वालों को नियाय मुलने की उम्मीद जगी थी लेकिन जिस तरीके से उन्होंने रिया चकरवर्ती के लिए औकात वाला बयान दिया था उसको लेकर अब वो शर्मिंदा है और उन्होंने रिया चकरवर्ती से माफी मांगी है